हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये सेवनटीन्थ मई से लेकर ट्वेंटी थर्ड मई तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आए हैं, सुनते आए हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो हमारे पास प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं ten of cups and turning in. और जहाँ तक मैं रिकॉल कर पा रही हूँ Sagittarius, पास्ट टू वीक्स से प्रोफेशनल लाइफ के लिए बहुत ग्रेट कार्ड्स नहीं थे। I am very happy कि इस वीक आप लोगों के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है। टेन ऑफ कप्स का कार्ड हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन की बात करता है। और इस कार्ड में अगर आप देख पा रहे होंगे तो एक रेनबो है, एक फैमिली है, और रेनबो भी कहीं तूफान के बाद एक शांति, एक हैप्पीनेस को रिप्रेजेंट करता है। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज़ आप लोगों के लिए भी दिख रही हैं। फैमिली की तरफ से सपोर्ट रह सकता है, या फिर जो भी आपके को वर्कर्स हैं, कुलीग्स हैं जिनके साथ आप काम करते हैं, उनकी तरफ से भी काफ़ी कोऑपरेटिव, काफ़ी सपोर्टिव एनर्जीज़ दिख रही हैं। और कहीं you know किसी चीज़ के कंप्लीशन होने की भी इंडिकेशन टेन ऑफ कप्स का कार्ड देखता है। आप ज़्यादा इंटरेक्शंस कर रहे हैं, ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, या फिर किसी लेवल पे आप ज़्यादा you know लोगों से मिल रहे हैं। और ये कोई भी लाइफ का एरिया हो सकता है, लेकिन प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड ज़्यादा दिख रहा है। और यहाँ पे देखिए टर्निंग इन का कार्ड कहता है कि एक्सटर्नली तो चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं, बट इंटरनली हो सकता है कि आप थोड़ा सा बैक स्टेप लेना चाह रहे हैं, चीज़ों को और ज़्यादा समझना चाह रहे हैं, या फिर हो सकता है कि पीछे टू वीक से आप थोड़े से परेशान थे प्रोफेशनल फ्रंट पे और इस वीक आप किसी लेवल पे रिलैक्स फील कर रहे हैं, इस वीक किसी लेवल पे आप बेटर फील कर रहे हैं और थोड़ा सा रेस्ट भी लेना चाहते हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही थी या इस वीक भी कर रही हैं, आपके थॉट्स हो सकते हैं, कोई इंसान हो सकता है, कोई सिचुएशन हो सकती है, आप उससे अपने आप को डिस्टेंस कर रहे हैं और अपना पीस ऑफ माइंड, अपना सुकून किसी भी हालत पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाह रहे हैं या फिर उसको नहीं ख़राब कर रहे हैं। और देखिए ये बहुत ही अच्छी बात होती है Sagittarius, अगर ऐसा हम नॉर्मली भी हरदम कर पाएँ तो फिर सारा स्ट्रेस, सारा परेशानी ख़त्म हो जाती है। क्योंकि देखिए बियॉन्ड द पॉइंट कुछ चीज़ों के लिए हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और मेरी ये खुद की डेफिनेशन है, Stress is when we try to change things that we can't change. जिन चीज़ों को हम बदल नहीं सकते उनको बदलने की कोशिश करते हैं तो परेशान होते हैं। वैसे तो देखिए नॉर्मली टेन ऑफ कप्स का कार्ड बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज़ की बात करता है, लेकिन फिर भी अगर कोई चीज़ किसी लेवल पे आपको परेशान कर रही है, या तो आप उससे अगेन मैं कहूँगी डिस्टेंस कर रहे हैं, या फिर आप थोड़ा सा रेस्ट लेना चाह रहे हैं। और पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है completion and page of swords. तो देखिए यहाँ पे भी कंप्लीशन का कार्ड है और टेन ऑफ कप्स में भी एक कंप्लीशन दिखती है। तो कोई चीज़ इस वीक किसी भी लेवल पे, किसी भी फ्रंट पे कंप्लीट होती हुई दिख रही है और किसी चीज़ की एक नई बिगनिंग भी कुछ Sagittarius के लिए इस वीक रह सकती है। और देखिए पेज ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को देखें तो सबसे पहली बात ये इमेच्योर एनर्जीज़ की बात करता है। तो कुछ लोग हो सकता है कि बहुत इमेच्योरिटी के साथ अपनी पर्सनल लाइफ में स्पेसिफिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़े से ज़िद्दी, थोड़े से स्टबन किसी चीज़ को लेके हो सकते हैं, थोड़े से आर्ग्यूमेंटिव, थोड़े से डिफेंसिव आप इस वीक पर्सनल लाइफ में किसी चीज़ को लेके हो सकते हैं और बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी स्किल्स, अपनी नॉलेज को अपडेट कर रहे हैं। और देखिए ये इन्फॉर्मेशन गैदर करना सबके लिए डिफरेंट एरियाज़ हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए रिलेशनशिप हो सकता है जिसमें आप किसी लेवल पे स्पाई कर रहे हैं, जासूसी कर रहे हैं और और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए कोई सब्जेक्ट हो सकता है, कोई सिचुएशन हो सकती है या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसमें आप इंफॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत क्यूरियस हैं और ज़्यादा चीज़ों को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। तो देखिए ओवरऑल देखें तो इस वीक की एनर्जीज़ अच्छी दिख रही हैं और ये वीक आप लोगों का अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए कार्ड है एक्वेरियस और इसके हिसाब से नेवी ब्लू, इंडिगो या फिर ऑल शेड्स ऑफ ब्लू आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे इस वीक आप लोगों के लिए रहेगा सैटरडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।